So hello friend, this side Priyanshu, मैं आप सभी को स्वागत करता हूं एक बार फिर हमारे YouTube channel BookYourSeatNow पे। तो जैसे कि मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी नॉन क्वालिफाइड स्टूडेंट्स की कि आपके BMS, BHMS और BUMS में क्या रिवाइज कट ऑफ फिर से आएगी या नहीं आएगी, और अगर आएगी भी तो क्या कट ऑफ हो सकती है, क्या नहीं हो सकती है, उसी के अकॉर्डिंगली मैं ये वीडियो लेके आया हूँ आप सभी के लिए। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है उन बच्चों के लिए जो NEET not qualify हैं और जो आपके Admission के लिए देख रहे हैं इस साल 2022 के सेशन में Admission लेना चाहते हैं, तो उनके लिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि वो सब पैनिक बहुत ज़्यादा क्रिएट हो चुका है उन बच्चों के बीच में कि उनका इस साल Admission होगा या नहीं होगा, या जो लास्ट ईयर बच्चे अनक्वालिफाई थे इस साल भी वो अनक्वालिफाई है, एलिजिबल नहीं हो पाए हैं, तो वो ये सोच रहे हैं कि हमारा कुछ नंबर अगर डिक्रीज़ हो जाता है, कट ऑफ डिक्रीज़ हो जाती है, तो क्या चांसेस होती है कि हम पास हो जाएं और हमारा Admission हो सके। तो यही सारे टॉपिक्स पे ऊपर ये वीडियो है, तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव है आप सभी के लिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो कोई भी हमारे चैनल पर नया आया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके पास लाते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो अभी एट प्रेजेंट जो कट ऑफ चल रही है, जिस कट ऑफ पे आपके Admission हो रहे हैं BMS, BHMS, BUMS के, वो आपकी जनरल की, जैसे कि आपको मालूम होगा one one seven, one hundred seventeen marks हैं। इसके ऊपर के जितने जनरल कैटेगरी के हैं वो सब पास आउट हैं और वो अपना एलिजिबल हैं, कहीं भी Admission ले सकते हैं BMS, BHMS में या BUMS में, कोई भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में, या गवर्नमेंट तो पॉसिबल नहीं है, गवर्नमेंट के लिए हाई स्कोर चाहिए, अराउंड 500 प्लस के अराउंड आपको स्कोर चाहिए, तब जाकर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। और वहीं पर अगर हम S C, S T, O B C की बात करते हैं तो उनका जो स्कोर गया था वो 93 कट ऑफ गई थी, तो उसके ऊपर के जो बच्चे हैं वो सारे एलिजिबल हैं आपके Admission लेने के लिए, चाहे प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हो या डीम्ड कोई भी हो। तो ये सारी सिनेरियो है जो अभी तक चलता आ रहा है, जिस सिनेरियो पे आपकी जो काउंसलिंग है वो कंडक्ट हो रही है। और अगर हम बात करते हैं नॉन एलिजिबल स्टूडेंट की, जो बच्चे पास आउट नहीं हो पाए हैं उनके लिए क्या सिनेरियो होने वाला है, क्या कुछ मार्क्स से जो रह गए हैं तो क्या वो इस साल Admission ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे। सबसे बड़ा डाउट, सबसे बड़ा पैनिक जो बच्चों के बीच में क्रिएट है वो ये है। तो मैं बात करूं अगर कि लास्ट ईयर या लास्ट के लास्ट ईयर की बात करता हूं, पहले क्या होता था, पहले जो होता था कि नॉन सिर्फ आप नीट अपीयर हैं तो भी आपका BMS, BHMS या अन्य कोर्सेज में Admission हो जाता था आपका, जैसे कि आपको मालूम होगा, या अगर आपको नहीं मालूम है तो मैं बता देता हूँ कि सिर्फ आपका नीट अपीयर होना चाहिए और आपका Admission हो जाता हो जाता था आपका BMS में बात करते हैं या होम्योपैथी या आपकी यूनानी। लेकिन कुछ समय के बाद इसको क्या कर दिया गया कि आपको एक कट ऑफ मार्क्स दे दिए गए हैं, उसके बाद एक रिवाइज कट ऑफ प्रोवाइड कर दी जाती है, जो जिसको कहते हैं कि हमारी कुछ परसेंटाइल कट ऑफ डिक्रीज हुई है। मतलब कि अगर पहले के पहले साल की बात करते हैं तो 10 परसेंटाइल के अराउंड आपकी डिक्रीज होती थी परसेंटाइल, ठीक है। बट लास्ट ईयर देखा गया कि इसको भी चेंज करके सिर्फ 5 परसेंटाइल ही डिक्रीज की गई है। उसी हिसाब से अगर इस बार देखा जा रहा है, अनुमान लगाया जा रहा है, तो जो आपकी परसेंटाइल है वो भी 5 परसेंटाइल के अराउंड या 10 परसेंटाइल के अराउंड डिक्रीज होने की संभावना दिखाई दे रही है, क्योंकि फर्स्ट राउंड अधिकतर कॉलेजेस में हो चुका है।
तो काफ़ी ज़्यादा सीट्स वैकेंट देखने को मिल रही है। तो उसी के बीच में ये अनुमान लगाया जा रहा है कि आपकी जो परसेंटाइल है, जो आपकी रिवाइज कट ऑफ है, वो आएगी ही आएगी, क्योंकि जो आपके कॉलेजेस हैं वो कॉलेजेस आपके हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के ओर जा चुके हैं कि हमारी सीट्स वैकेंट रह जाएगी। सर आप प्लीज़ कुछ परसेंटाइल या कुछ भी जो सिर्फ अपीयर्ड है नीट, उनके लिए भी Admission के लिए पोर्टफोलियो खोल दिया जाए, वो बच्चे भी Admission ले सकें ताकि उनकी जो वैकेंट सीट्स हैं वो इस साल वैकेंट ना जाए, क्योंकि लास्ट तक काफ़ी सीट्स वैकेंट चले गई थी रिवाइज कट ऑफ के चक्कर में और कोई भी कॉलेज को कोर्ट परमिशन नहीं मिली थी कि वो जाके अपनी सीट्स फिल कर सके। तो ये सिनेरियो जो अभी तक चल रहा है। और अगर हम रिवाइज कट ऑफ के बारे में बात करते हैं तो रिवाइज कट ऑफ जो जानी है वो अराउंड आपकी, अगर हम S C S T O B C की बात करते हैं तो आपकी जो गिरेगी वो अस्सी, 80 मार्क्स के अराउंड या 75 टू 80 मार्क्स के अराउंड आपको देखने को मिलेगी। और वहीं पर अगर हम जनरल कैटेगरी की बात करते हैं तो वो जो आपकी कट ऑफ रहेगी वो आपकी 100 या 95 के अराउंड आपको बीच में, इसके बीच में आपको देखने को मिलेगी। मतलब 15 से 20 नंबर के अराउंड आपकी जो कट ऑफ है वो डाउन जाएगी। मतलब अगर मोटा मोटा जनरल पकड़ते हैं तो नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सेवन टू आपके 105 के बीच के अराउंड की कहीं लाइव होते हुए दिखाई देगी। और वहीं पर आपकी O B C S C S T की 75 टू आपकी 80 के बीच में लाई होती हुई दिखाई देगी। तो ये सिनेरियो लगाया जा रहा है, अनुमान लगाया जा रहा है, बट अभी कोई कंफर्मेशन रिपोर्ट नहीं है। लेकिन हाँ, रिवाइज कट ऑफ आपकी आएगी, जो बच्चे इनएलिजिबल हैं इस समय वो एलिजिबल हो जाएंगे। अगर जो बच्चे इनएलिजिबल हैं, अगर वो Admission लेना चाहते हैं तो हमारे, अ, संपर्क कर सकते हैं हमको। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। जैसे ही कोई अपडेट आता है आपकी या कोई कोर्ट से परमिशन आती है किसी कॉलेज की, तो हम आपकी पूरी सहायता करेंगे Admission प्रोवाइड कराने में। साथ ही साथ अगर एलिजिबल हैं तो भी आप Admission ले सकते हैं। कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए या फिर आप नीचे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको प्रोवाइड किया है, आप मैसेज ड्रॉप कीजिए, कोई ना कोई हमारी टीम आपसे बात करेगी। अगर आपका जेन्युइनली आप Admission लेना चाहते हैं तो हमारी टीम संपर्क करेगी और आपका पूरा Admission प्रोवाइड कराएगी एट लास्ट। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप करता हूँ वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।